नमस्कार दोस्तू मैं हूँ प्रतीक स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल पर आप सभी ने टाटा एल्ट्रोज के कई सारे एक्सिडेंट्स देखे होंगे जिसमें कार ने पैसेंजर्स को बचा कर अपनी बहतरीन बिल्ड क्यालिटी प्रूफ की है आज फिर से मैं इस कार का एक और खतरनाक एक्सिडेंट दिखाने वाला हूँ जिसे देखकर आपको ये समझ में आ जाएगा कि एक सेफ कार की इंपोर्टेंस क्या होती है एल्ट्रोज इंडिया की सेफ हैजबैक्स में से एक है इसके अलावा इस सेग्मेंट में पाँच और गाडिया इंडियन मार्केट में बेची जाती है जिनमें हुन्ड़ी आइट्वेंटी, होंडा जैज, फोक्सवेगन पोलो, मारूती सुदुकी बेलेनो और तोयोटा ग्लेंजा सामिल है इन सभी गाडियों में से सिर्फ फोक्सवेगन पोलो का ही अभी तक ग्लोबल एनकैप में क्रेस्ट किया गया है जिसमें इस हैजबैग ने 4 स्टार रेटिंग से स्कोर किया है बाकी इंडियन मार्केट में भिखने वाली इस सेग्मेंट के किसी और हैजबैग का भी तक क्रेस्ट टेस्ट नहीं हुआ है बात करते हैं एक्सिडेंट के निउस पर और इसा से टाटा एल्ट्रोस के उनर मिस्टर अभीनाज ताज जी ने मुझे मेल किया है और कुछ दिनों पहले हुए अपने कार के एक्सिडेंट की जानकारी दी है अगर आपके पास भी किसी एक्सिडेंट का फोटो या वीडियो है तो प्लीज सारी डिटेल्स के साथ मेरे इमेल, फेस्बुक या फिर इंस्टाग्राम पेज पर फ्रेयर करें मैंने इस एक्सिडेंट को लेकर अभिनाज जी से फोन पर भी बात की है जब ये एक्सिडेंट हुआ तब कार बिलकुल नहीं थी ना तो उस पर नंबर पड़ा था और ना ही अभी तक फूलों की माला उत्री थी सर ने बताया कि उनके डैड को ड्राइविंग नहीं आती है और इसलिए वो अपने इस नए कार से ड्राइविंग सीख रहे थे थोड़ी दूर नॉर्मल स्पीड में चलने के बाद अभिनाज जी के डैड को शायद ब्रेक लगाना था लेकिन उन्होंने गलती से अपना पैर ब्रेक के जगह एक्सिलेटर पर रख दिया और पूरा प्रेस कर दिया ब्रेक की जगह एक्सिलेटर दबाने से कार अचानक से काफी स्पीड में आगे बढ़ी और रोड के साइड में बने छोटे से डिवाइडर को जम्प करते हुए सीधा जाकर एक बड़ी पेड में लड़ गई अभिनाज जी के डैड कार में बिलकुल अखेले थे और जैसा कि मैंने बताया वो ड्राइविंग सीख रहे थे शायद इसी वज़े से उनको कुछ समझ में नहीं आया कार में अभिनाज जी के डैड के साथ कोई और ऐसा होता जिसको पहले से ड्राइविंग आती तो शायद ये हाथसा ना होता पेंड से तेज रफतार में लडने के बाद कार का पूरा फ्रेंट बुरी तरह से टेमेज हो गया जो कि फोटोज में भी साथ दिखाई पढ़ा आए हाला कि इसके विंडशील्ड और पिलर्स तक किसी भी तरह का कोई इंपैक्ट नहीं पहुंचा इसके अलावा सामने से लडने की वज़े से कार के दोनों एयरबैक्स भी तुरंत ही ओपन हो गए जिससे अभिनाज जी के डैड को बिलकुल भी चोट नहीं आई वो सेफली कार से बाहर आ गए दूसरी तरफ पेंड को देखा जाए तो एल्ट्रॉज से लडने के बाद ये जड़ से उख़ड कर नीचे गिर गया वाकई में इस एक्सिडेंट में एल्ट्रॉज ने दिखा दिया कि उससे ज़्यादा मजबूत और सेफ हैजबैक पूरे इंडियन मार्केट में नहीं है ये टाटा एल्ट्रॉज का बेस वेरियन्ट है जिसमें आपको दो एयरबैक्स, ABS, EBD के साथ कॉर्णर स्टैबिलिटी कंट्रोल, फ्रंट सीट बेल्ट विथ लोड लिमिटर्स और रियर पार्किंग सेंसर जैसे सेफटी फीचर्स स्टैंडर्ड की रूप में मिल जाते हैं हैजबैक का एक शोरूम प्राइस 5.44 लाइक रूपीस से स्टार्ट होगा, 8.95 लाइक रूपीस तक जाता है तो गाईज इस वीडियो में बस इतना ही आपको वीडियो कैसा लगा हमें कॉमेंस में जरूर बताएं और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाएं धन्यवाद